दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हमारे YouTube channel का CTR कितना होना चाहिए। जी हाँ मेरे दोस्तों, यानी कि अगर आप एक यूट्यूबर है और ख़ास करके अगर आप एक नए यूट्यूबर है तो आपके लिए यह जानना बेहद ज़रूरी है कि आपके YouTube channel का CTR कितना होना चाहिए और अगर आपके YouTube channel का CTR कम है तो आपको उसको कैसे बढ़ाना है, आपको कैसे इंक्रीज करना है, वो सारा डिटेल हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले बता दूँ कि मेरा नाम है राम प्रवेश और आप देख रहे हैं मिस्टर राम प्रवेश चैनल। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे इस चैनल पर देखने को मिलेगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए कि दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि जो हमारा यूट्यूब चैनल का CTR होता है ना, वो हमारे थंबनेल के ऊपर डिपेंड करता है। जी हाँ मेरे दोस्तों, यानी कि जो हमारा यूट्यूब वीडियो का थंबनेल होता है उसी पर हमारे चैनल का CTR डिपेंड करता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके यूट्यूब चैनल का CTR पाँच परसेंट है, यानी कि पाँच परसेंट से कम है, तो आपका CTR जो है अच्छा नहीं माना जाएगा। यानी कि आपके यूट्यूब चैनल का जो CTR है वो पाँच परसेंट से ऊपर है, छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, नौ परसेंट। और अगर आपके यूट्यूब चैनल का CTR दस परसेंट से ज़्यादा है, दस से ज़्यादा है, तो आपका यूट्यूब चैनल बहुत ही अच्छा है। और अगर आपके यूट्यूब चैनल पे 10 परसेंट से ज़्यादा CTR है और आपके यूट्यूब चैनल पे व्यू नहीं आता है तो इसमें आपका थंबनेल में कोई गलती नहीं है, आपके जो वीडियो में प्रॉब्लम होगा, यानी कि आपका वीडियो अच्छा नहीं बनता होगा, आपके वीडियो में एकदम इंगेजमेंट नहीं बना पाते होंगे आप लोग, आपका वीडियो एकदम बोरिंग लगता होगा, बोरिंग लगता होगा। और हो सकता है ये भी रीज़न है आपके वीडियो पे इंप्रेशन यूट्यूब नहीं भेजता होगा। आप कितना भी अच्छा वीडियो बनाते होंगे, कितना भी अच्छा आप थंबनेल बनाते होंगे, तो आपके जो वीडियो का इंप्रेशन है वो यूट्यूब आगे की तरफ भेजता ही नहीं होगा, तो इस वजह से आपके यूट्यूब चैनल पे व्यू नहीं आता होगा आपके यूट्यूब वीडियो के। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका जो यूट्यूब चैनल है उसका CTR आप कैसे बढ़ा सकते हैं। आपका यूट्यूब चैनल का CTR बढ़ाने के लिए आपको एक ही काम करना पड़ेगा, आपके अपने यूट्यूब वीडियो का जो थंबनेल होता है ना उसको एकदम इम्प्रूव करना होगा। यानी कि आपका जो यूट्यूब वीडियो का थंबनेल है उसको एकदम एच डी क्वालिटी में बनाना होगा आपको। और उसके बाद आपको थंबनेल बनाना अच्छे से सीखना पड़ेगा। उसके बाद आपको जो है अपने थंबनेल में अच्छे अच्छे टेक्स्ट लिखना पड़ेगा। अगर आपके टेक्स्ट नहीं है पिक्सल लैब में, अगर आप पिक्सल लैब से थंबनेल बनाते हैं या कोई भी एप्लीकेशन से बनाते हैं तो उसमें आपको अच्छे अच्छे जो है फ्रंट उसमें ऐड करना पड़ेगा। यानी कि जो फ्रंट का जो डिज़ाइन होता है ना हमारे थंबनेल में, वो अच्छा होना चाहिए। तो हमारे जो यूट्यूब वीडियो का जो इंप्रेशन है यूट्यूब आगे भेजेगा और जैसे ही लोग उसको देखेगा तो उस पर क्लिक करेगा तो हमारा यूट्यूब चैनल का जो है CTR यहाँ पे बढ़ जाएगा। तो ये होता है CTR, जो हमारा यूट्यूब चैनल का CTR होता है वो अगर 10% तक है तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। अगर आपके यूट्यूब चैनल का CTR 10% से ज़्यादा है और आपके यूट्यूब वीडियो पर व्यू नहीं आता है तो समझ लीजिए या, या तो आपका वीडियो बोरिंग है, और अगर आपका वीडियो भी अच्छा है तो समझ लीजिए आपका इंप्रेशन है यूट्यूब आगे की तरफ नहीं भेज रहा है। इसमें आपको कोई भी गलती नहीं है, इसमें यूट्यूब का गलती है। आप इंप्रेशन और अपने यूट्यूब चैनल का CTR कैसे चेक कर सकते हैं वो चलिए हम मोबाइल की स्क्रीन पर चल के आपको बताते हैं। सॉरी, मेरा गला फंस गया है थोड़ा सा <laughs> बोलते बोलते ऐसा हो जाता है।
तो चलिए हम मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि यहाँ पे आपको अपने यूट्यूब चैनल का CTR और इम्प्रेशन कैसे चेक करना है। तो चलिए हम मोबाइल के स्क्रीन पर चल के आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है। तो ये हमारे फ़ोन में वाई टी स्टूडियो है, यहाँ से हम एक बार इसको ओपन करते हैं। और जैसे आप वाई टी स्टूडियो खोलेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके एनालिटिक्स वाला ऑप्शन में क्लिक कर देना है। ये जो एनालिटिक्स वाला ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आपको जो है ओवरव्यू का ऑप्शन दिखेगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा कंटेंट का ऑप्शन। तो यहाँ पे कंटेंट लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपका जो है कंटेंट वाला ऑप्शन में आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको घसकाना है। और यहाँ पे देख लीजिए इंप्रेशन जो है हमारा इंप्रेशन यूट्यूब जो है डाउन कर दिया है, यानी कि जो हमारा इंप्रेशन था पहले चार लाख पाँच लाख जाता था हर महीने का, लेकिन अभी एक लाख इक्यावन हज़ार ही इंप्रेशन भेज रहा है यूट्यूब लास्ट अट्ठाईस दिन में। तो ये यूट्यूब का गड़बड़ी है, यूट्यूब इसमें इंप्रेशन आगे नहीं भेज रहा है, इस वजह से हमारा व्यूज डाउन है। और यहाँ पे हम बताते हैं आपको इंप्रेशन कहाँ पे है आपका, इसको इधर की तरफ घसकाना है। और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पर जो लिखा हुआ है इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, ये हमारा जो है यानी कि ग्यारह पॉइंट नाइन परसेंट है, यानी कि लगभग बारह परसेंट के है आसपास। तो देख लीजिए इतना ज़्यादा हमारा इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है, यानी कि मैं आपको पहले बताया था कि आपका यूट्यूब चैनल का इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट अगर पाँच परसेंट है तो कम है, पाँच परसेंट से ज़्यादा है तो बहुत ही अच्छा है, और अगर आपका दस परसेंट से ज़्यादा है तो वो भी और भी बहुत अच्छा है। तो देख लीजिए हमारा जो इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है ग्यारह पॉइंट नाइन परसेंट है, यानी बारह परसेंट के आसपास है। फिर भी हमारे वीडियो पे व्यूज नहीं आ रहा है क्योंकि इंप्रेशन यूट्यूब आगे नहीं भेज रहा है, इंप्रेशन डाउन है। अगर आपके अपने यूट्यूब चैनल का इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट बढ़ाना है तो उसके लिए आपको थंबनेल पे काम करना पड़ेगा। आपका थंबनेल जो है बहुत ही अच्छा होना चाहिए। जैसे ही लोग क्लिक करेंगे ना, जैसे ही लोगों के सामने आपका थंबनेल जाएगा, वीडियो का थंबनेल, तो, तो वो लोग जैसे ही क्लिक करेगा तो आपके जो है यूट्यूब चैनल का CTR बढ़ जाएगा। जितना लोग आपके यूट्यूब वीडियो पर क्लिक करेगा ना, आपके यूट्यूब चैनल का CTR उतना बढ़ेगा। तो इसलिए अगर आपका अपना यूट्यूब चैनल का CTR बढ़ाना है तो आपको थंबनेल पर सबसे पहले काम करना पड़ेगा, तब जाके आपका यूट्यूब चैनल जो है यहाँ पर CTR बढ़ जाएगा। तो इसी प्रकार से आप अपने YouTube channel का CTR चेक कर सकते हैं और कैसे पता कर सकते हैं कि आपका YouTube channel का CTR कितना है। सो आई होप कि यह वीडियो से आपको कुछ ना कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे इस चैनल पर देखने को मिलेगा। गाइस अगर आपके मन में कुछ कन्फ्यूजन, कुछ सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको जरूर दूंगा। बस मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।